एक 18 साला हैकर ने वरल्ड नामर वन टेक्सी सर्विस कमपणी उबर को चंद ही गंटू के अंदर हैक करके उनने कई दिन तक उनके सर्वर्ड बंद करने पर मजबूर कर दिया है क्या वर्ल्ड नंबर वन टेक्सी कंपनी की सिक्यूरिटी इतनी ही कमजोर थी कि एक 18 साल के बच्चे ने उनका सिस्टम हैक कर लिया या फिर लड़का ही इतना टैलेंडेट था कि उनके सिस्टम के अंदर गुस के उनकी हर चीज को हैक कर लेता है अज़रों दोस्तों मेरे नाम है मकास चोधरी और आप देखने है आईटी फिक्सर टीवी आए जानते हैं इसकी हकीकत क्या है लास्ट वीग में कुछ हुआ यूंकि जब सुब्स्वेरे आके उबर के इंप्लाइस ने अपने कम्प्यूटर वाल किये तो उनके इंटर्नल पोर्टल के उपर हर कंपनी का इक इंटर्नल पोर्टल होता है इस पर उसने बहुत ही शौकिंग प्रूफ दिया उसने अबर के सोर्स कोड की इमजिस उनके साथ शेयर की कि यह देखें आपका पूरे का पूरा कोड जो है मेरे पास मौजूद है इसको मैं चाहूँ तो पब्लिक कर सकता हूँ जिसके बाद उबर के IT सेक्शन की दोड़े लगी और उनने अपने एक एक करके सारही सर्वर ऑफ लाइन कर दिया जिसमें उनका स्लैक का सर्वर था AWS था और Google Cloud था जितनी भी इंटर्नल कम्यूनिकेशन की उनकी सर्व से थी सब को बंद कर दिया और इसको तक्रीबर उनने तीन दिन के लिए बंद रखा दोस्तों हैकर जब भी किसी का सिस्टम है करता है उसके पिछे उसका कोई ना कोई मकसद होता है वो कोई ना कोई नोट छोड़ के जाता है और 99.9% हैकर्स का काम सिर्फ और सिर्फ पैसे लेना होता है आपसे रैंसम लेना होता है लेकिन इस केस में तो कुछ सेनर्यो यह ओर था जब हैकर का नोट पड़कर उससे राबता किया गया और पूचा किया वह आप ने हमारा system किस तरह hack किया है क्यों hack किया है और आपका मक्सद क्या है hacker ने बताया कि भाई उसने आपके system का एक user एक Uber के employee से हासल किया है और इसके जरीए वह आपके system में दाखलो कि उसने सारे के सारे एड्मर राइट्स हासल कर लिये हैं और इस वक्त उसकी हर चीज़ के उपर access है उसका यह कहना था कि Uber के driver जितनी मेनत करते हैं उस हसाब से उनको pay नहीं किया जाता है यानि कि उनकी percentage को बढ़ाना चाहिए जितनी उनकी मेनत है उसके हिसाब से उबर उनको पैसे नहीं दे रहा है हर तीन दिन के बाद उबर ने एक ट्वीट किया है और उनकी सारी कि सारी online हैं ड्राइवर आप में कोई इशू नहीं है और किसी किसम का हमारा डेटा compromise नहीं हुआ और ना ही उन्हें अपने customers को और drivers को अपने password change करने के लिए कहा है आपके ह्याल में क्या उबर को यह advisory जारी नहीं करनी चाहिए कि उनका system hack हो गया था इसलिए precautionary measure के तोर पर सारे users अपने password change कर लें उबर में तो यह नहीं कहा लेकिन मैं आपसे कहूंगा कि भाई अगर आपकी उबर की एप है आप driver हो या उबर के user हो तो अपने account का password जरूर चेंज कर लें यह hacker इसको पबलिक कर देगा और account आपके कभी कभी compromise हो सकते हैं आई ओपके दोस्तों यह वीडियो आपके लिए इंफोवेटिव रहोगा वीडियो अच्छा लगए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार यहां तो चैनल तो सब्सक्राइब कर लिए टैंक्यू पर वाचिंग अलाव